नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, ऐसे लोगों को तो आप जानते ही होंगे जो ये कहते हैं कि हम आपका ये कार्य सिद्ध कर देंगे, हम आपका जो vashikaran है वो पूर्ण रूप से कर देंगे और जल्द कर देंगे। लेकिन अगर आप जब भी इन लोगों से काम करवाने जाते हैं तो ये आपसे पैसे तो ले लेते हैं, लेकिन आपका जो काम है वो नहीं करते, वो कार्य जो है वो सिद्ध नहीं करते और आपको सिर्फ पागल बना देते हैं। तो आपको ऐसे लोगों से सावधान रहने की ज़रूरत है, आपको ऐसे लोगों से बचने की ज़रूरत है। आपको ज़रूरत है कि आप किसी ऐसे शख्स के पास जाएं जो आपकी कार्यों को सिद्ध करे, आपकी हर परेशानी का हल करे, और वो हैं गुरुजी। जी हाँ, क्योंकि हमारे गुरुजी की जो विधियां हैं, जो मंत्र हैं, वो सिद्ध हैं। जो विधि है वो तपस्या करके प्राप्त की गई है। कोई ऐसी वैसी विधि नहीं है कि बस यहाँ से सुनी या वहाँ बता दी या किसी और ने कही और हमने आपको सुना दी। ऐसी कोई विधि हम आपको नहीं बताते। हम आपको वो विधि बताते हैं जो सिद्ध है, जो तपस्या करके हासिल की गई है। तो आज मैं आपको बताऊंगी गुरुजी द्वारा ऐसी ही एक सिद्ध विधि। तो आइए समय ना बर्बाद करते हुए मैं आपको बताती हूँ कि वो विधि क्या है। क्या आपने कभी सोचा है कि सिर्फ किसी के बारे में हम मन में सोचें और वो व्यक्ति हमारा हो जाए? सुनने में बड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन ये सच है। अगर आप ये विधि हमारे बताए अनुसार और सही तरीके से करेंगे तो जो व्यक्ति है जिस पर भी आप ये vashikaran अपना रहे हैं वो आपका हमेशा के लिए हो जाएगा। ये सरल सा vashikaran इतना प्रचंड है कि अगर एक बार किसी पर कर दिया तो दोबारा आपको कोई और vashikaran करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए बताते हैं कि कैसे ये vashikaran करना है। इसके लिए सबसे पहले रात्रि के समय शुक्रवार के दिन, इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा, शुक्रवार के दिन रात्रि के समय जब आप सोने जाएं तो सबसे पहले स्नान कर कर साफ कपड़े पहनें और अपने बेड पर लेट जाएं। जी हाँ, और उस व्यक्ति का ध्यान करें जिसे आप वश में करना चाहते हैं। ध्यान इस हद तक करना है कि उसका चेहरा जब आप आंखें बंद करें तो आपकी आंखों के सामने आ जाए। जी, कुछ इसी तरह आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है। जब उस व्यक्ति का चेहरा आपकी आंखों के सामने आ जाए तो आपको अपनी नाभि पर उंगली रखनी है और एक मंत्र का सात बार जाप करना है। जब मंत्र का आप सात बार जाप करेंगे और उस व्यक्ति का नाम आपको सात बार लेना है, पहले मंत्र का जाप करना है सात बार, उसके बाद आपको मन में सात बार फिर उस व्यक्ति का नाम लेना है और मात्र तीन घंटे में जो vashikaran है वो सिद्ध हो जाएगा, vashikaran पूरा हो जाएगा। और इसका एहसास आपको कुछ ऐसे होगा कि वो व्यक्ति कहीं भी होगा, कैसे भी आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेगा या चाहेगा कि बस वो आपके सामने आए और आपसे बातें करे और सारी उम्र बस यूं ही आपके साथ बिताए। तो ऐसा vashikaran अगर आप चाहते हैं तो इस विधि को सही तरीके से अपनाइए। आइए अब मैं आपको बताती हूँ, और वो मंत्र है ओम नमो फग्गु गण विष वश्यम करु करु स्वाहा।
इस मंत्र को आपको अपनी नाभि पर उंगली रखकर बोलना है, इस बात का ध्यान रखें। और दोस्तों, ये जो मंत्र है वो राशि और नाम के हिसाब से अलग-अलग होते हैं। तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर आप गुरुजी को कॉल करें और कॉल कर कर आप जो है वो मंत्र अपनी राशि और अपने नाम के हिसाब से मंत्र प्राप्त करें और अपने हर कार्य को सिद्ध करें और अपने जीवन में खुशियों को वापस ले आएं। फिर मिलेंगे किसी एक नए totke के साथ, एक नए vashikaran के साथ, गुरुजी द्वारा बताए गए एक नई प्रचंड विधि के साथ। नमस्कार।